Assalamu alaikum everyone. How are you all? I hope everyone of you is fine. I'm here with another video lecture. My lecture number is 187 for inter part 2, जिसमें हम लोग यूनिट नंबर 9 एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स के बारे में डिस्कस करते हुए हम लोगों ने नॉमेनक्लेचर के बारे में स्टडी किया है कि आप किन रूल्स को फॉलो करते हुए नेमिंग प्रोसेस को कैरी आउट कर सकते हैं in the case of aromatic hydrocarbons. अपने प्रीवियस वीडियो लेक्चर तक मैंने तमाम जो सिक्स रूल्स थे जो कि आपके बुक में यूज़ किए गए थे इन द इंट्रोडक्टरी लेवल, उनको एक्सप्लेन किया है बहुत डिटेल में। उम्मीद है आपको यहाँ तक तमाम लेक्चर की समझ आई हो, तमाम नेमिंग प्रोसेसेस की समझ आई हो। आज हम लोग लेके चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ अपने लेक्चर को, that is regarding the benzene. Benzene के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो जिस तरह के हम लोगों ने इंट्रोडक्टरी पीरियड में भी पढ़ा था कि बेंजीन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स के अंदर, बिकॉज एक तो ये कि ये सिंपलेस्ट मोस्ट कंपाउंड है, सबसे जो first member you can say, तो it is the simplest compound of the hydrocarbons. पहला रीज़न क्या है, सिंपलेस्ट कंपाउंड है, और दूसरा रीज़न क्या है, it is the parent compound. Parent compound का मतलब क्या है, जिस तरह के मैं पहले भी बता चुकी हूँ दो तीन दफ़ा कि पेरेंट कंपाउंड का मतलब है कि जो भी हायर मॉलिक्यूलर हायर कंपाउंड्स हैं एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स के, उनको अगर डिग्रेडेशन होती है, यानी कि उनको जब आप ब्रेक डाउन करते हैं तो वो बेंजीन, उनके अंदर बेंजीन या फिर बेंजीन का डेरिवेटिव आपको देखने को मिलता है, या फिर बेंजीन या फिर और बेंजीन के डेरिवेटिव की मदद से आप higher molecular compounds of the aromatic hydrocarbons को अटेन कर सकते हैं। तो दैट इज़ वाई बेंजीन जो है it has a prime importance in the aromatic hydrocarbons. अब बेंजीन एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स के इंट्रोडक्शन में तो काफ़ी बात हो चुकी है। अब बात करते हैं जब हम लोग बेंजीन के बारे में, तो benzene was discovered by the person, his name was Michael Faraday in the year of 1825। 1825 सन में माइकल फैराडे ने सबसे पहले बेंजीन को डिस्कवर किया था, यानी कि that at that time it was a totally new element, sorry not an element, a totally new compound. और कहाँ पे डिस्कवर किया था कि जो वेजिटेबल ऑयल है, जो हमारे घरों में ऑयल यूज़ होता है, उन्होंने उसकी डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन की थी। डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन की वजह से वेजिटेबल ऑयल बहुत सारे स्मॉलर कंपाउंड्स में ब्रेक डाउन हो गया था, बहुत सारे स्मॉलर मेंबर्स में ब्रेक डाउन हो गया था, मॉलिक्यूल्स में। तो उन बहुत सारे स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में से एक मॉलिक्यूल बेंजीन का भी था, जो कि माइकल फैराडे ने जिसको डिस्कवर किया था। एंड uh, ये तब की बात है 1825 की, जब सिर्फ वेजिटेबल ऑयल की डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन में इसको सबसे पहले पाया गया था, यानी देखा गया था, तब ये डिस्कवर हुआ था। इसके बाद 20 years later it was also found in the coal tar by the person named Hofmann. तो सेकेंड नंबर पे कोल टार में जो है जब उसकी डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन हुई तो उससे मुख्तलिफ़ किस्म के मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस हुए जो कि स्मॉलर इन वेट थे, स्मॉलर इन साइज़ थे, smaller in number, atomic number था। तो उस कोल टार के अंदर हॉफमैन ने जो है, अ, बेंजीन को डिस्कवर किया था। अब हम लोग बात करते हैं, ये तो हो गई बेंजीन के इंट्रोडक्शन के, एक सिंपलेस्ट कंपाउंड है, पेरेंट कंपाउंड है। माइकल फैराडे ने सबसे पहले इसको डिस्कवर किया था वेजिटेबल ऑयल में, और हॉफमैन ने, नामी बंदे ने इसको डिस्कवर किया था, इसको स्टडी किया था इन द कोल टार। अब हम लोग बात करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ बेंजीन की। तो अभी तक हम लोग अपने प्रीवियस लेक्चर में जितनी दफ़ा भी बेंजीन के बारे में बात कर रहे थे तो हम लोग उसका हमेशा एक साइक्लिक स्ट्रक्चर बनाते थे। साइक्लिक स्ट्रक्चर का क्या मतलब है, एक रिंग बनाते थे, यानी कि उसका स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट जो था उस रिंग का सेम था। This was the ring use to mention the benzene ring, और ये एक यूनिवर्सल रिंग मतलब एक सिंबल है to indicate the benzene ring. ये एक सिंबल है, जहाँ पे भी ये सिंबल प्रेजेंट है केमिकल्स में, इसका मतलब ये बेंजीन की बात हो रही है, not any other compound. तो why it is present in the cyclic structure, क्यों इसका स्टार्टिंग पॉइंट, आप जहाँ से भी यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट रखें तो देखेंगे घूम फिर के इसका पूरा एंडिंग पॉइंट भी उसी पॉइंट पे आके रुकता है। जिस मर्जी पॉइंट से आप स्टार्ट करेंगे उसी पॉइंट पे आके दोबारा एंडिंग पॉइंट प्रेजेंट होता है। तो why is its molecular, uh, formula, uh, means its structure so. तो सबसे पहले हम लोग इसका पहले मॉलिक्यूलर फार्मूला को स्टडी करेंगे और उसके बाद हम लोग इसके स्ट्रक्चरल फार्मूला को स्टडी करेंगे। अब मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला हमें बताता है कि how many के कितने एटम्स प्रेजेंट होंगे किसी एक मॉलिक्यूल में। कि किसी, ये अब बेंजीन का मॉलिक्यूलर फार्मूला है, यानी कि वन मॉलिक्यूल ऑफ बेंजीन में कितने एटम्स प्रेजेंट होंगे, कौन कौन से एटम्स प्रेजेंट होंगे और उनकी कितनी तादाद प्रेजेंट होगी। सो, जो एम्पेरिकल फार्मूला है बेंजीन का, it is determined by the elemental analysis. Empirical formula find out करने के लिए बेंजीन की एलिमेंटल एनालिसिस की गई थी, तो उसकी मदद से हम उसका एम्पेरिकल फार्मूला, अ, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और जब हम लोग बात करते हैं मॉलिक्यूलर फार्मूला को फाइंड आउट करने की, तो मॉलिक्यूलर फार्मूला को फाइंड आउट करने के लिए बेंजीन को पहले वेपर फॉर्म में कन्वर्ट किया गया था और फिर उसकी डेंसिटी जो है वो फाइंड आउट की गई थी बेंजीन की। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि what is the density of benzene, तो डेंसिटी वाज 78.108, ये डेंसिटी थी बेंजीन की, एक मॉलिक्यूल ऑफ बेंजीन की। तो ये जो 78.108 है ये बहुत क्लोजली रिलेटेड है to the structure, to the you can say empirical formula mass of C H. C यानी कि कार्बन, इसका हमारे पास क्या है, एटॉमिक मास 12 प्लस हाइड्रोजन का है 1, 12 प्लस 1 इज़ 13। तो 13 को 6 टाइम्स आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि 13 को 6 से, अ, मल्टीप्लाई करते हैं, that comes out to be 78। तो दिस Point one zero it is very related to this seventy eight. तो इसका मतलब है कि हम लोग ये कह सकते हैं कि जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है बेंजीन का, उसके अंदर सिक्स कार्बन एटम्स और सिक्स हाइड्रोजन एटम्स प्रेजेंट होते हैं, बिकॉज एक कार्बन और हाइड्रोजन का मास सेवेंटी एट है, तो उसको जब सिक्स टाइम्स आपस, ओ सॉरी, एक कार्बन और हाइड्रोजन का मास थर्टीन है, उसको जब सिक्स टाइम्स आपस में ऐड अप किया तो that comes out to be seventy eight. तो इसका मतलब कि सिक्स कार्बन और सिक्स हाइड्रोजन एटम्स प्रेजेंट होंगे एक मॉलिक्यूलर में बेंजीन के। तो जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है बेंजीन का, इट इंडिकेट्स, अब जो ये मॉलिक्यूलर फार्मूला है सी सिक्स एच सिक्स, इसका मतलब यहाँ पे कार्बन और हाइड्रोजन के आपस में रेशो बहुत कम है, यानी कि वन टू वन रेशो है, कार्बन जितने कार्बन एटम है उतने ही हाइड्रोजन एटम है। तो इस रेशो से हमें ये पता चलता है कि ये जो बेंजीन मॉलिक्यूल है ये हाईली अनसैचुरेटेड है। क्यों हम इस तरह से कह सकते हैं कि जब हम लोग बात कर रहे थे अपने प्रीवियस चैप्टर में एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन्स में अल्केन्स की, अल्कीन्स की और अल्काइंस की, अल्केन्स में क्या सीन था कि अल्केन्स का फॉर्मूला थे C N H two N plus two, यानी कि जितना भी कार्बन का नंबर होगा उसको डबल करके उसमें टू ऐड कर दें। तो अगर हम यहाँ पे लेके चलते हैं कार्बन को सिक्स सिक्स कार्बन एटम्स हैं तो हाइड्रोजन के वहाँ पे फोर्टीन थे। तो यहाँ पे कार्बन और हाइड्रोजन की in the case of this alkane ratio क्या थी, सिक्स रेशो फोर्टीन। अगर हम लोग बात करते हैं अल्कीन्स की C N H two N minus two, sorry only H two N, तो यहाँ पे क्या इसका फॉर्मूला था सी सिक्स एच ट्वेल्व, तो यहाँ पे क्या रेशो थी सिक्स रेशो ट्वेल्व। इसी तरह अगर हम लोग बात करते हैं अल्काइंस के बारे में तो उसका फॉर्मूला क्या था C N H two N minus two, तो यहाँ पे क्या था सी सिक्स एच टेन, तो यहाँ पे रेशो क्या थी सिक्स रेशो टेन। तो यहाँ पे अब आप कार्बन और हाइड्रोजन की रेशो को देखें six ratio fourteen, six ratio twelve और सिक्स रेशो टेन, ऑलमोस्ट उससे हाफ, मतलब डबल है उससे ज़्यादा, कार्बन की हाफ है हाइड्रोजन से। लेकिन in the case of this benzene its ratio is six ratio six या फिर आप वन रेशो वन कर दें, तो कहाँ पे ये six ratio fourteen, six ratio twelve, six ratio ten और in the case of the benzene it is only six ratio six. तो यू कैन सी यहाँ पे कार्बन और हाइड्रोजन की रेशो कितनी स्मॉल है, हाइड्रोजन जस्ट सिक्स हैं फॉर सिक्स कार्बन एटम, यहाँ पे फोर्टीन हाइड्रोजन एटम्स थे फॉर सिक्स कार्बन एटम, यहाँ पे ट्वेल्व हाइड्रोजन एटम्स थे फॉर सिक्स कार्बन एटम, यहाँ पे टेन हाइड्रोजन एटम्स थे for six carbon atom, but in the case of benzene only six carbon atoms are present for six hydro sorry only six hydrogen atoms are present for six carbon atom. तो इसका मतलब है कि इनके दरमियान की जो रेशो है वो बहुत ज़्यादा लो है। तो जब कार्बन और हाइड्रोजन के दरमियान में रेशो बहुत लो है तो इससे एक ही नतीजा अखज़ होता है कि जैसे जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, पहले ये एक सैचुरेटेड कंपाउंड था अल्केन, उसकी रेशो बहुत हाई थी, फिर जैसे जैसे उसमें अनसैचुरेशन बढ़ने लगी, डबल बॉन्ड आया, उसकी रेशो थोड़ी सी कम हुई, ट्रिपल बॉन्ड होया, रेशो मज़ीद कम हो गई। तो जब इस ट्रिपल बॉन्ड से भी रेशो कम हो गई है, सिक्स रेशो सिक्स पे चली गई है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक हाईली अनसैचुरेटेड कंपाउंड होगा।
कि जो बेंजीन है उसके अंदर अनसैचुरेशन बहुत ज़्यादा होगी, यानी कि वहाँ पे कार्बन के तमाम के तमाम जितने सिक्स कार्बन एटम्स हैं तो सिक्स कार्बन एटम के हर बॉन्ड जो है वो सिंगल बॉन्ड से फुलफिल नहीं है, वहाँ पे कुछ डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है जिसकी वजह से पूरे कंपाउंड को अनसैचुरेशन जो है अन, का सामना करना पड़ रहा है। So this was all the discussion about the molecular formula of the benzene. के मॉलिक्यूलर फार्मूला उसका हमने देखा कि हम लोग उसकी डेंसिटी को यूज़ करते हुए हमने कहा कि इसका molecular formula C six H six है। फिर हमने इस रेशो को यूज़ करते हुए सी सिक्स एच सिक्स की रेशो को यूज़ करते हुए ये नतीजा अख़ज़ किया कि रेशो बहुत लो है, इसका मतलब कि इस मॉलिक्यूल के अंदर एक मॉलिक्यूल ऑफ बेंजीन के अंदर अनसैचुरेशन बहुत ज़्यादा हाई होनी है, तभी उसकी रेशो बहुत ज़्यादा लो है। Now moving on to the next topic, अब हम ये देखेंगे, ठीक है, हमने यहाँ तक अभी ये देखा कि अनसैचुरेटेड है, सिक्स कार्बन एटम है, सिक्स हाइड्रोजन एटम है, बट हम लोगों ने अभी तक ये नहीं देखा। Now we will come to the structural formula. Structural formula में हम लोग ये देखेंगे कि what is the reason कि हम इसको साइक्लिक कंपाउंड में कंसिडर करते हैं, ये हमेशा रिंग की सूरत में प्रेजेंट है, why it is not present in the case of in the form of straight lines. ये रिंग की सूरत में क्यों है, ये ओपन चेन की सूरत में क्यों नहीं present. So now let us see at that topic. So straight chain जो है, यहाँ पे हमारे पास टॉपिक का नेम है straight chain structures ruled out, यानी कि हम लोग यहाँ पे स्ट्रेट चेन में इसको कंसिडर कर ही नहीं सकते हैं। स्ट्रेट चेन का जो स्ट्रक्चर है वो रूल आउट हो चुका है। अब किन वजूहात से रूल आउट हो सकता है, तो अगर हम लोग इसका फार्मूला देखते हैं सी सिक्स एच सिक्स है, तो इस फार्मूले के हिसाब से जब हम इसकी स्ट्रेट चेन्स को बनाते हैं तो let us सी कि किस तरह से हम इसके स्ट्रेट चेन्स को बना सकते हैं, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं कि किस किस तरह से ये स्ट्रेट चेन बनाएगा। तो सबसे पहले कार्बन को मेंशन कर देते हैं कि एक बेंजीन के फार्मूला है सी सिक्स एच सिक्स, तो इसके अंदर सिक्स कार्बन एटम होने चाहिए और सिक्स हाइड्रोजन एटम होने चाहिए। अब सिक्स कार्बन एटम तो मैंने ड्रॉ कर दिए। अब सिक्स हाइड्रोजन एटम की बात करें, यहाँ पे एक हाइड्रोजन एटम मेंशन कर लेते हैं, ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पे, तो इस कार्बन की वैलेंसी फिलअप हो गई है, इस कार्बन की वैलेंसी तीन यहाँ पे बॉन्ड और एक बॉन्ड यहाँ पे फिलअप हो चुकी है। इस कार्बन की बात करें, दो हाइड्रोजन और दो ये वाले बॉन्ड फिलअप हो चुकी है इसकी वैलेंसी। इस कार्बन की बात करें, टू हाइड्रोजन एटम्स के साथ और टू अपने आसपास के कार्बन एटम के साथ फिलअप हो चुकी है इसकी वैलेंसी। और इस कार्बन एटम की बात करें, यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे आप देखते हैं there are one two three four five six carbon hydrogen atoms and six carbon atoms. ये हमारे पास पहला स्ट्रक्चर है जो कि ओपन चेन में है in the case of C six H six formula, और इसको हम लोग कहते हैं वन five hexa diyne. इसका मतलब क्या है? वन, यानी कि यहाँ से अगर नंबरिंग स्टार्ट करते हैं आप दोनों साइड में से किसी पे भी नंबरिंग स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि दोनों के एंड पॉइंट पे जो है ये ट्रिपल बॉन्ड है। तो एक कार्बन नंबर वन पे और एक कार्बन नंबर फाइव पे दो जगह पे ट्रिपल बॉन्ड है, इसीलिए डाई आइन की दो जगह पे ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है और हेक्सा यानी कि सिक्स कार्बन एटम पे है। ये हमारे पास पहली पॉसिबिलिटी है in order to show the molecular formula C six H six in the open chain form. दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है हमारे पास, दैट इज़ यहाँ पे फिर से हम लोग सिक्स कार्बन एटम्स को देखते हैं। अब जब इनके अंदर हम लोग इनके बॉन्ड्स को फिलअप करते हैं it will be like this. यहाँ पे अगर आप देखते हैं सिक्स कार्बन एटम जो मैंने पहले ही ड्रॉ किए हैं हाइड्रोजन के टू थ्री फोर फाइव सिक्स। यहाँ पे अगर हम लोग इसको देखते हैं नंबरिंग करें one two four five and six, तो यहाँ पे हमारे पास क्या है कि वन एंड फाइव यानी कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर फाइव पे डाइइन है, यानी कि दो डबल बॉन्ड्स प्रेजेंट हैं, और चूँकि ये हेक्सा है क्योंकि सिक्स कार्बन एटम पे तो हेक्सा डाइइन, और कार्बन नंबर थ्री पे जो है ये प्रेजेंट है एक triple bond, that is why will will mention the name yne, यानी कि कार्बन नंबर वन और फाइव पे डबल बॉन्ड है और कार्बन नंबर थ्री पे जो है ट्रिपल बॉन्ड है। तो ये एक अनदर पॉसिबिलिटी है जो कि एक्सप्लेन कर सकती है ओपन चेन स्ट्रक्चर को in the case of benzene यानी कि सी सिक्स एच सिक्स। तो यहाँ पे अगर हम ओपन चेन भी देखते हैं तो आप ये देखें किस कदर अनसैचुरेशन है कि पहली पॉसिबिलिटी में there are two triple bonds और सेकेंड पॉसिबिलिटी में there are two double bonds along with one triple bond. तो there is so much amount of unsaturation. इसका मतलब ये है कि बेंजीन के अंदर कार्बन और हाइड्रोजन की जो रेशो है वो इस कदर कम है कि चाहे आप उसको ओपन चेन के फॉर्म में लिखें, चाहे आप उसको क्लोज चेन के फॉर्म में लिखें, यानी कि सर्कुलर फॉर्म में, सॉरी रिंग फॉर्म में या साइक्लिक फॉर्म में लिखें, दोनों फॉर्म में कार्बन के बॉन्ड जो हैं वो कभी भी सिंगल बॉन्ड से सैचुरेटेड होने की हो के कभी भी फिलअप नहीं होंगे फोर बाय फोर। तो इसीलिए कार्बन को डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड का सहारा लेना पड़ेगा in order to fill up all of its four bonds, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन का नंबर बहुत कम है, इसीलिए वो सिंगल बॉन्ड से उसको फिलअप नहीं कर सकते हैं। सो, ये था मेरा आज का लेक्चर। अब अपने नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी कि व्हाट इज़ द रीज़न कि ये जो दोनों मैंने यहाँ पे स्ट्रक्चर्स ड्रॉ किए हैं ये करेक्ट नहीं हैं। So we will discuss about this in the next topic. उम्मीद है आपको आज के लेक्चर की यहाँ तक समझ आई हो। बेंजीन का जो इंट्रोडक्शन दिया है उम्मीद है आपको यहाँ तक इसका समझ आई हो। यहाँ तक अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो you can discuss with me in the comment section. I am here to help you out and see you soon in my next video. Till then, अल्लाह हाफिज़।